किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके और हमारे YouTube channel Viju Baba info tech पर। मैं विजय धाकड़ आप सभी का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आइए देख लेते हैं इंदौर मंडी से प्याज की रिपोर्ट मिल चुकी है, वहां पर प्याज को लेकर क्या कंडीशन बनती है, आइए देखते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करें, पास आए बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन डेली इसी समय आपको मिलते रहे। और दोस्तों, वीडियो को लाइक के माध्यम से ज़रूर बताया करें कि हमारा जो ये प्रयास है आपको कैसा लग रहा है। तो आइए देखते हैं, आज जो है आपको पता है 9 अगस्त 2021 वार सोमवार खुलती मंडी है। कल जैसा कि रविवार था तो शुरू सप्ताह का जो है दिन कैसा रहा, कैसे सप्ताह की शुरुआत यहाँ पर हुई है प्याज में, आइए देखते हैं इस वीडियो में। भाइयों, अगर प्याज मार्केट की अगर हम बात करें तो वही वाला जो शुक्रवार और शनिवार को जो मार्केट था वही वाला आज सेम देखने को मिला है, लेकिन गोल्टा गोल्टी में अच्छी खासी लेवाली बताई गई है, अच्छी खासी डिमांड है। तो यहाँ पर जो है गोल्टा गोल्टी में आज हम तेज़ी मान सकते हैं। बाकी सुपर माल तो वही बिके हैं जो कि उन्नीस रुपये तक बिक रहे थे। सुपर एक्स्ट्रा माल जो है उन्नीस और कुछ लोट जो है उन्नीस से ऊपर भी बिके हैं, लेकिन हम उसको भाव में इंक्लूड यहाँ पर नहीं करते हैं क्योंकि कुछ एक लोट बिकने से यहाँ पर बाज़ार में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ लोट जो है दो हज़ार तक भी बिक रहे हैं, लेकिन हम आपको इसलिए नहीं बताते क्योंकि फिर यहाँ पर चैनल पे ऐसी बातें होने लग जाती है कि इतना भाव नहीं है। लेकिन दोस्तों रियलिटी यही है कि उन्नीस और बीस रुपए के बीच में भी प्याज यहाँ पर इंदौर मंडी में बिक रहा है। लेकिन हम स्टेबल अगर मार्केट माने तो सत्रह से अठारह रुपये का जो है मजबूत मार्केट हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर बात करें गोल्टा गोल्टी की, तो गोल्टा जो है बारह रुपये से लगा करके सत्रह रुपये के बीच में आज बिका है। गोल्टी प्याज की अगर हम बात करें तो वही एक हज़ार से लगा करके पंद्रह सौ के बीच में बिकी है। छाटन साढ़े तीन सौ रुपये से लगा करके साढ़े छः सौ के बीच में देखी गई हैं। लेवाली काफ़ी अच्छी है। आवके इंदौर मंडी की बड़ी हुई है, करीबन पचपन हज़ार कट्टों के समथिंग इंदौर चोइथराम मंडी की आज की आवके रही है। तो किसान भाइयों, ये थी प्याज आवके और प्याज भाव इंदौर मंडी का। उम्मीद करूँगा कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, हमारे किसान भाई को शेयर इसको जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।